हाई अब्रिवान आप सभी कर सागोते एक और नी वीडियो में नीवेट जानकरे के साथ आधरकड के साथ पेंकार्ड को लिंक करने के लिए आपको इंकम टैक्स ओपिसियल साइड पर आना होगा और इसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिशन में मिल जाएगा आप सबसे पहले आपको आधरकड के साथ पेंकार्ड लिंक है या नहीं है इसको चेक करने के लिए आपको किलिक करना है लिंक आधरी स्टाटस पर नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इसतर के से ओपन हो जाएगा पेन काड की option पर आपको पेन काड इंटर करना है और आधर काड नमबर पर आपको आधर काड नमबर इंटर करना है next यहाँ view link आधरी status तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करते आपको एक pop-up show करेगा यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है pen not link with other please click on link other link to link your other with pen आपको इस तरीके से option देखने को मिल जाएगा आपकी आधर काड की साथ pen card link नहीं है तो ठीक है तो आभी चलिए चलते है आधर काड की साथ pen card को किस तरीका से link करते है सो यहाँ पर हम लोग income tax की home page पर आचुका हूँ और आधर काड की साथ pen card को link करने के लिए next link other पर click करेंगे next interface कुछ इस तरीके से open हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते link other और यहाँ पर आपको एक note दिया हुआ है यहाँ पर आप देख सकते थोड़ा आधर काड की साथ pen card को link करने के लिए आपको 1000 यानी 1000 रुपे की फिस देना होगा और आपका जो 1000 रुपे पे करोगे आपको return नहीं मिलेगा आपको बापास नहीं मिलेगा ठीक है और यहाँ पर आपको एक note दिया हुआ है यहाँ पर देख सकते है आपको यहाँ पर कुछ location पर छूट दिये गायी है जिनको आधर काड की साथ pen card को link करने की जोरोत नहीं है एक number पर यहाँ पर आप देख सकते है तीसरे नमबर पर आप देख सकते हैं जिनका उमर 80 साल से ज़्यादा है या 80 साल उमर है उनको आधरकड की साथ पेंकर्ड को लिंक करने के जोरोत नहीं है इस्टेट अप रेसिडेंट इस आसाम मेगालोई और जम्बू और कास्मीर आसाम मेगालोई या जम्बू कास्मीर से हो तो आपकी आधरकड की साथ पेंकर्ड को लिंक करने की जोरोत नहीं है तो नेक्स्ट यहाँ पर पेंकर्ड और आधरकड नमबर इंटर करेंगे और यहाँ पर आपको 3 स्टेप कॉम्पलीट करना है नेक्स्ट वैलिडेट पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक पॉपप सु करेगा तो यहाँ पर आपको continue to pay पर क्लिक करना है यहाँ पर आपका pen card number इंटर करना है दुबाडा से pen and 10 पर यहाँ पर आपका pen card number इंटर करना है next आपको confirm करने के लिए confirm pen इस box पर आपको दुबारा से re-inter करना है enter mobile number for OTP verification तो यहाँ पर आप कोई भी एक mobile number को enter कर सकते है जो आपकी पास मजुद है next continue उपर क्लिक करेंगे आपने जो mobile number इंटर किया है उस mobile number पर जो OTP आया है उस OTP को आपको यहाँ पर enter करना है और आपको अगर OTP receive नहीं होता है तो recent OTP पर क्लिक करके आप दुबारा से OTP receive कर सकते है next यहाँ पर continue पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका pen card number और यहाँ पर आपका नाम देखने को मिल जाएगा आपको आपना pen card number confirm कर लेना है तो यहाँ पर next type of payment यहाँ पर select पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे slide down करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाए एक option आधार रीपीस 500 तो 500 option को select करेंगे यहाँ पर हम पहला बाला option को select करेंगे fee for delay in linking pen with आधार next यहाँ पर continue पर click करेंगे यहाँ पर हम 1000 select करेंगे next यहाँ पर continue पर click करेंगे यहाँ पर आपको बहुत सारे option मिल जाएगा payment करने के लिए आप net bank की थूरू debit card की थूरू यहाँ फोन पर गोगल पी की थूरू आप payment कर सकते तो मैं debit card से करेंगे तो यहाँ पर debit card को select करेंगे next यहाँ पर estate bank select करेंगे आपके पास जो bank है आप select कर लेना next continue पर click करेंगे next pay now पर click करेंगे next टामसन condition का एक pop-up show करेगा इसको आपको इस तरीके सा select down करना है box पर check out करना है टामसन condition को accept कर लेना है next submit to bank पर click करेंगे next आपका जो account number है यहाँ पर आपको account number इंटर करना है next इस capture को देखने के बाद same to same यहाँ पर इंटर कर देना है next proceed बटन पर click करना है next आपका जो mobile number है उस mobile number पर एक OTP receive हुआ है उस OTP को आपको यहाँ पर इंटर करना है next confirm बटन पर click करेंगे जिस ब्यक्ति का account से आप payment कर रहे हो उस ब्यक्ति का नाम यहापर देखने को मिल जाएगा और इस ब्यक्ति के नाम से जीतना भी debit card है यहापर show करेगा तो next आपको जो भी card से आपको payment करना है उस card को select कर लेना है तो next confirm बटन पर click करेंगे यहापर आपको ATM card पर जो नाम है नाम, expiry date and pin यहापर आपको इंटर करना है और capture देखने के बाद same to same इंटर करना है next proceed बटन पर click करना है तो यहापर payment complete हो जुका है पेमेंट करने के बाद next आपको income tax की home page पर आना है दुबार से आपको link आधर पर click करना है यहापर आपको same pen card और आधर कर नमबर इंटर करना है next validate option पर click करना है next इस तरह के से एक pop-up सो करेगा आपने जो 1000 रुपे payment किया है उसका यहापर date और amount देखने को मिल जाएगा तो next इहापर continue पर click करेंगे यहापर आपना pen card number और आपको other card number देखने को मिल जाएगा यहापर आप देख सकते हैं आपको check कर लेना है next इहापर other card पर जो आपका नाम है इहापर नाम इंटर करना है और एक mobile number इहापर इंटर करना है अगर आपकी other card में only year है तो आप I have only year of birth इन आधार पहला बाला option को select करेंगे इन व्यक्तिकी आधार कार्ड में date, month और year सब कुछ है तो I agree to validate my other details option को check out करेंगे next link आधार पर click करेंगे next आपने जो mobile number इंटर किया है उस mobile number पर OTP रिसीव हुआ है उस OTP को यहाँ पर enter करेंगे next validate option पर click करेंगे next यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक pop-up show किया है और एक pop-up में आपको बता दिया है your other pen link request has been received and sent for valid option in case required please check the status after 48 hours by checking on link other status under quick link on home page आपको home page पर जाना है आपको 48 घंटे की बाद इसके बाद आपको check कर लेना है और 48 घंटे की बाद आपका pen card के साथ हो जाएगा और यहाँ पर आपका जो processor complete हो जाते है I hope जानकर आपको काफी पसंद आया होगा जानकर इपसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा आप से फिर मिलते है नेक्ट वीडियो में नियक आपनेट के साथ